एक भैंस एक दिन के अंदर कितने रुपए का खाना खा जाती है और कितने रुपए का दूध देती है, आज हम ये समझेंगे। इससे हमें पता चलेगी buffalo farming की पूरी की पूरी इकोनॉमिक्स, और उससे फायदा हमें ये होगा कि जो लोग dairy farming के अंदर काऊ के अंदर काम कर रहे हैं, यानी गाय पालन का काम कर रहे हैं और उन्हें घाटा लग रहा है, तो वो buffalo farming के अंदर आकर और अच्छी खासी इनकम जो है वो जनरेट कर पाएंगे। मैं आपको एक एक चीज का खर्चा बहुत ही बारीकी के साथ आज बताने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों हम मानते हैं कि एक भैंस 15 से 20 किलो ग्रीन fodde एक दिन में खाती है, यानी हरा चारा एक दिन में खाती है। और ये केवल मैं नहीं बोल रहा, बहुत सारी जो डाइट चार्ट आते हैं पशुओं के उसमें भी यही दिया होता है। 20 किलो चारा भी अगर खाती है और अगर हम वो चारा मोल लेकर आते हैं कहीं से, तो 3 रुपए किलो के हिसाब से 60 रुपए का चारा वो एक दिन में खा जाती है। 10 किलो गेहूं का भूसा या फिर चावल का भूसा खाती है। आज के टाइम में 400 रुपए क्विंटल च-, गेहूं का भूसा बिक रहा है, तो ऐसा मान के चलिए कि 40 रुपए का वो गेहूं का भूसा एक दिन में खा जाती है। 3 किलो दलिया, उसमें बाजरा भी हो सकता है, मकई भी हो सकती है, जो भी हो सकते हैं, गेहूं भी हो सकती है। इसमें गेहूं एक महंगा अनाज है, तो हम ये मान के चलते हैं कि गेहूं के हिसाब से भी अगर देखें तो 22 गुना में 3 यानी 66 रुपए की वो दलिया खा जाती है। इसके अलावा वो 2 किलो ऑयल केक, वो बड़ेवे की खल हो सकती है और वो सरसों की खल हो सकती है, 30 रुपए के आसपास ये मिलती है, तो 60 रुपए की जो है वो खल जो है खा जाती है। 100 ग्राम आपको तेल देना होता है, चाहे सरसों का दीजिए, चाहे अलसी का दीजिए, चाहे तिल का दीजिए। हम ये मान के चलते हैं कि अमूमन सरसों का तेल जो है वो 200 रुपए किलो बिकता है, तो यहां पर 20 रुपए का जो है तेल हम उसे दे देते हैं। एक भैंस जो 10 लीटर दूध देती है उसकी कीमत बाजार में लगभग 1 लाख रुपए के आसपास होती है। और 1 लाख रुपए अगर आप एक भैंस के ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसका आपको अगर आप पैसे लेंगे बैंक से और बैंक देगा आपको ब्याज पर। अगर आप केसीसी लिमिट के जरिए लेते तो आपको 4% ब्याज पड़ता है। अगर आप किसी बैंक से लोन करवाते हैं जमीन पे तो आपको 10% पड़ता है। मैं मान के चलता हूं कि आप किसी भी प्रकार का ऐसा काम नहीं कर रहे, आप तो डायरेक्ट बनिए से लेके आ रहे हैं, तो आपको 12% लोन पड़ेगा, 1 रुपया सैकड़ा हम मान के चलें तो इसके हिसाब से 1 लाख रुपए के ऊपर ब्याज हो गया 12,000 रुपए एक साल का, एक महीने का हो गया 1000 रुपए, एक दिन का हो गया 33 रुपए। तो हम वो ब्याज भी अपने इसके अंदर जोड़ लेते हैं एक भैंस का जितना खर्चा है उसके ऊपर, यानी 279 रुपीस ये टोटल एक दिन का एक भैंस का खर्चा आ जाता है। और अब इस खर्चे को अगर हम पूरे को जोड़ें तो 279 हो गया। एक भैंस एक दिन में लगभग 10 लीटर दूध दे देती है और भैंस के दूध का रेट आप लोगों को भी मालूम होगा 80 रुपए से लेके पचानवे रुपए किलो तक चलता है। और जो लोग ये देखें कि भाई कम से कम हमारा तो गांव से ही खरीद के कोई लेके जाएगा दूध, तो वो 80 रुपए है। बाजार में आप खुद देने जाते हैं तो पचानवे रुपए तक है। हम मान के चलते हैं भाई 80 रुपए भी अगर बिके तो 800 रुपए का दूध हमारा डेली का हो गया एक भैंस का। उसमें से उसका खर्चा निकाल दो 279, तो 521 रुपए हमारे पास एक भैंस ने एक दिन की इनकम दे दी। अब आप लोग कहेंगे कि एक भैंस जो है वो साल में 9-10 महीने तो दूध देती है, इससे फालतू नहीं देती, क्योंकि जब वो बच्चे को कंसीव कर लेती है तो उसके बाद कुछ महीने तक 2-3 महीने वो दूध नहीं देती। तो आप लोगों को बता दूं कि एक भैंस अगर 9 महीने भी दूध देती है, यानी 275 दिन भी दूध देती है, तो 275 गुना में 521 यानी एक लाख तरतालीस हजार दो सौ पचहत्तर रुपए का वो दूध दे देती है, यानी इनकम इनकम दे देती है अपने खर्चे निकाल के। अब कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो कहेंगे नहीं भैया इसमें से आपने खर्चा नहीं निकाला, वो 3 महीने हमारे पास रही। तो आपको बता दूं एक दिन का खर्चा 279 है तो एक महीने का खर्चा 8,370 रुपये हो गया। आप 3 महीने का खर्चा निकाल दीजिए तो आपके पास एक लाख अठारह हजार एक सौ पैंसठ रुपये फिर भी कमाई बच जाती है। अब भी कुछ लोग नाराज होंगे, वो कहेंगे नहीं भैया हमारे यहाँ भैंस जो है वो तो केवल 8 महीने ही दूध देती है, 4 महीने तो बगैर दूध के रहती है। तो हम 8 महीने के हिसाब से अगर देखें तो आप ये जोड़ के देखिए कि 245 गुना में 521 यानी 245 दिन हो गए 8 महीने के, तो उसके हिसाब से आपके पैसे बन गए एक लाख सत्ताईस हजार छह सौ पैंतालीस रुपए। अब इसमें से खर्चा भी निकालना है, 4 महीने बच गए पीछे, तो तैंतीस हजार चार सौ अस्सी रुपए का खर्चा हो गया, यानी चौरानवे हजार एक सौ पैंसठ रुपए आपको फिर भी बच गए। तो अब आप लोगों को बता दूं कि ये जो चौरानवे हजार एक सौ पैंसठ रुपए है, ये मिनिमम से मिनिमम कमाई मैंने आपको भैंस के अंदर बताई है, एक भैंस के अंदर। और सारी की सारी चीजें जितनी हमने ऐड की सब हमने दिखाया कि हम तो मोल लेकर आए हैं, खरीद के लेके आए हैं। हालांकि चारा, गेहूं ये सब अपने यहाँ पे होता है, भूसा वगैरह, तो इसका इतना खर्चा जो है नहीं पड़ता, लेकिन हमने पूरा मैक्सिमम खर्चा मान के चला। अब रही बात कि लोग कहेंगे कि आपने दिहाड़ी नहीं जोड़ी, तो एक व्यक्ति जिसकी 300 रुपए दिहाड़ी होती है वो 10 भैंसों को आराम से संभाल सकता है। एक व्यक्ति 10 भैंसों को संभालेगा तो 365 दिन 300 रुपए के हिसाब से दिहाड़ी जोड़ी जाए तो एक लाख नौ हजार पांच सौ रुपए उसकी दिहाड़ी बैठती है। तो 10 भैंसों के अंदर एक भैंस के अंदर 1 लाख रुपए हमने इनकम मानी, 10 के अंदर 10 लाख इनकम हुई, 1 लाख दिहाड़ी वाले की आप कटा दीजिए तो आपके पास 9 लाख रुपए बचते हैं। अब बहुत से साथी ऐसे भी होंगे जो कमेंट करेंगे कि नहीं भैया, जो उस भैंस के पीछे कटड़ा या कटड़ी होगी वो भी तो कुछ खाएगी।
तो वो कितना खाएगी? दो किलो, तीन किलो, चार किलो, हम मान के चलते हैं कि सात किलो ऑन एवरेज खाए एक साल के लिए, तो एक साल का बच्चा जो है वो सात किलो भी अगर खाता है, एक साल तक वो खाता है, तो भी उसका आप ये जोड़ के चलिए कि बीस रुपए का रोज का खाना हो गया, तीन सौ पैंसठ दिन खाता है तो तिहत्तर सौ रुपये हो गया। हमारे पास दस भैंसें हैं, दस बच्चे हो गए तो तिहत्तर हजार रुपये आप और घटा दीजिए, फिर भी आपके पास बहुत अच्छी इनकम यानी आठ लाख पच्चीस हजार से ऊपर की इनकम जो है आपके पास बच जाती है। तो ऐसे में मुझे लगता है कि भैंस पालन जो है वो बेहतरीन है गाय पालन से। और उसके पीछे का रीजन भी आपको बता देता हूं। गाय जो है वो जब बच्चे देना बंद कर देती है, दूध देना बंद कर देती है, तो फिर आपको खुद अपनी जेब से पैसे लगाकर उसे गौशाला में छोड़ के आना पड़ता है, क्योंकि गौशाला वाले भी पर्ची काटते हैं। लेकिन अगर भैंस दूध देना बंद कर दे, दूध देना छोड़ दे, तो भैंस कटड़े वाले जो हैं, जो इसके मीट के पर्पज से, इसके लेदर के पर्पज से इसे खरीदते हैं, वो लोग आराम से इसे ले जाते हैं और अच्छी खासी कीमत वो आपको देके जाते हैं। एक फुल हेल्दी भैंस या भैंसा हो तो उसकी अच्छी कमाई आपको हो जाती है। अगर वो दूध वगैरह कुछ नहीं भी दे रहा तो भी आप उसे बेच सकते हैं, यानी साठ पैंसठ हजार रुपए में फिर भी वो मार्केट में आराम से बिक जाता है। तो इसलिए भैंस पालन का जो काम है वो बेहतरीन है और आज के वक्त में बहुत तेजी से जो काऊ के मामले में यानी गाय के क्षेत्र में काम कर रहे थे वो लोग भैंस की ओर बढ़ने लगे हैं, क्योंकि इसके दूध में फैट भी ज्यादा होता है, इसका दूध महंगा भी होता है और इसके जो खर्चे हैं वो भी बहुत कम हैं। खैर दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर इससे रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो वो भी बताना, आपका क्या एक्सपीरियंस है डेयरी की दुनिया में वो भी बताना। खैर दोस्तों, देखते रहिए ABC India.